सो हेलो anime lovers, तो आज हम देखने वाले हैं chainsaw man का एपिसोड नंबर 6, जिसका नाम है किल denji. अगर आपने chainsaw man के और भी एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप देख सकते हो। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था माकिमा के कहने पे denji और आकी की पूरी टीम एक होटल के अंदर जाती है, जहां एक डेविल छुपा हुआ होता है। पूरे होटल को सर्च करने के दौरान एक छोटा सा डेविल सामने आ जाता है, जिसे पावर अपने ब्लड से एक स्वॉर्ड बनाकर काट देती है और पूरी टीम आगे बढ़ जाती है। तभी हिरोकाजू नोटिस करता है, हम फ्लोर के ऊपर तो जा रहे हैं लेकिन हर बार 8 फ्लोर पर ही आके रुक जा रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? ये देखकर कोबैनी पूरी तरीके से डर जाती है। उसके बाद हिमेनो चौंक जाती है। हिमेनो जाकर दोबारा चेक करती है, ऐसा क्यों हो रहा है। तभी हिमेनो दौड़कर जाकर सीढ़ियों से नीचे उतरती है, पर denji और आकी उसे सीढ़ियों के ऊपर से आते हुए देखते हैं। ये देखकर कोबैनी और भी ज्यादा डर जाती है। तभी आकी कहता है, कोबैनी तुम हिलना मत। और अपनी बात कहने के बाद आकी एक कमरे का दरवाजा खोलकर उसके अंदर चला जाता है। तभी उसे एक दरवाजा मिलता है, जिसे खोलने के बाद आकी कमरे से बाहर निकल जाता है और वो 8 फ्लोर पर ही कोबैनी के सामने निकलता है। यह देखकर कोबैनी चीखने लगती है। कुछ देर के बाद पूरी टीम एक कमरे के अंदर साथ में होती है। तभी आकी बताता है, यहाँ के कोई भी एलिवेटर काम नहीं कर रहा है और सारे कमरे के दरवाजे और खिड़की एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। denji ने सीलिंग के ऊपर से भी जाने की कोशिश की, पर वो 8 फ्लोर पर ही निकलता है। तभी denji कहता है, यह सब उस डेविल को मारने की वजह से हुआ है जिसे पावर ने मारा था। तभी पावर झूठ कहती है कि मैंने उसे तुम्हारे कहने पर ही मारा था, बेवकूफ कहीं के। कोबैनी पूरी तरीके से डरने लगती है और कहती है, हम लोग हमेशा के लिए यहीं पर फंस चुके हैं और भूख और प्यास से हम लोग यहीं मारे जाएंगे। कोबैनी को बहुत ज्यादा डरते हुए देखकर हिरोकाजू कहता है, तुम इतना डर क्यों रही हो कोबैनी? तुम्हें अपने छोटे भाई को पढ़ाना है, तुम भूल गई क्या? इसलिए तुम डेविल हंटर बनी थी। तभी कोबैनी अपनी सच्चाई बताती है, मैं डेविल हंटर अपनी मर्जी से नहीं बनी थी। मेरे फैमिली वालों ने मुझे मेरे छोटे भाई को पढ़ाने के लिए मेरे सामने 2 ऑप्शन रखे थे, या तो मैं डेविल हंटर में काम करूं या तो मैं एक सेक्स वर्कर बन जाऊं। मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था, इसलिए मैंने डेविल हंटर का काम चुन लिया। फिर कोबैनी रोते हुए कहती है, मैं भी कॉलेज में जाकर पढ़ना चाहती थी, लेकिन मुझे ऐसा करने का कोई भी मौका नहीं मिला। कोबैनी की बातें सुनकर पावर जोर जोर से हंसने लगती है। तभी हिमेनो आकर कोबैनी को चुप कराती है और कहती है, अगर तुम ज्यादा डरोगी कोबैनी तो वो डेविल और भी ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। तुम्हें पता होना चाहिए, सामने वाला अगर डरता है तो डेविल की पावर और ज्यादा बढ़ जाती है। तब याकी कहता है, यहाँ का टाइम 8:18 हो रहा है और वो घड़ी वहीं पर रुक चुकी है। इसका मतलब टाइम पूरी तरीके से फ्रीज हो चुका है। हम बाहरी दुनिया से पूरी तरीके से कट चुके हैं। इसका मतलब बाहर से कोई हमें बचाने बिल्कुल भी नहीं आ सकता। हमें कोई दूसरा रास्ता ढूंढना होगा यहाँ से निकलने के लिए। तभी denji खुशी के मारे कहता है, इसका मतलब हम बहुत आराम से पूरे टाइम यहाँ सो सकते हैं। मैं उस डेविल को बहुत thanks कहना चाहता हूँ, अगर वो मुझे मिल गया तो। और अपनी बात कहने के बाद denji सो जाता है। कुछ टाइम के बाद हिमेनो denji को जगाती है और कहती है, उठने का टाइम हो गया denji. तभी denji उठकर पूछता है, क्या तुमने यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ लिया? तभी हिमेनो कहती है, मुझे बाहर का रास्ता तो बिल्कुल भी नहीं मिला, पर मुझे यहाँ पर कुछ खाने पीने का सामान मिला है। हिरोकाजू और कोबेनी दूसरे कमरे में है। कोबेनी डर और प्यास के मारे टॉयलेट का पानी पीने जा रही थी, तो मैंने उसे किसी तरीके से समझाकर उसे सुला दिया और आकी पूरे फ्लोर को अच्छी तरीके से छानबीन कर रहा है, वो कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लेगा। तभी denji कहता है, तुम आकी को इतने अच्छे तरीके से कैसे जानती हो कि वो कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लेगा और तुम इतनी रिलैक्स क्यों हो? जिस पर हिमेनो कहती है, मुझे आकी पर पूरा भरोसा है, तुम आकी को नहीं जानते। इस पूरे टाइम के दौरान पावर ने ये सोचा है कि अब वो नोबेल पुरस्कार जीतेगी। वो चाहती है कि पूरे शहर वाले उसे गॉड की तरह पूजा करें और उसके बाद वो प्राइम मिनिस्टर का गला पकड़ के उसे जान से मार दे और इस देश का प्राइम मिनिस्टर बन जाए, और फिर मैं पूरे खाने पीने के सामान पर 100% सेल्स टैक्स लगा दूंगी। तभी denji पावर की बातें सुनकर कहता है, इसका जाने दो, ये पागलों की तरह बात करते रहती है। उसके बाद हिमेनो, denji और पावर कोबेनी और हिरोकाजू के कमरे में जाते हैं। तभी हिमेनो अपनी आखिरी सिगरेट जलाने लगती है, जिसे देखकर denji कहता है, हे, ये तो उसी ब्रांड की सिगरेट है जो वो पीता है। जिस पर हिमेनो बताती है, हाँ आकी को भी ये लत मैंने ही लगाई है, मैं बहुत अच्छी टीचर हूँ ना, मैं जानती हूँ। तभी एक छोटा सा फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें हिमेनो सिगरेट पीते हुए दिखाई देती है और वो आकी से कहती है, तुम्हें भी सिगरेट पीना स्टार्ट कर देना चाहिए क्योंकि इसे दोस्ती करने में आसानी होती है। जिस पर आकी कहता है, मैं यहाँ दोस्ती करने के लिए बिल्कुल भी नहीं आया और इसके लिए मुझे सिगरेट पीना पड़े, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूंगा। तभी हिमेनो कहती है, डेविल्स हंटर की लाइफ उतनी नहीं होती है जितना तुम सोच रहे हो, कोई भी डेविल हमें कभी भी मार सकता है, इसलिए लाइफ को पूरी तरीके से एंजॉय कर लेना ही सही होता है। जिस पर आकी बताता है, मैं सिगरेट तो बिल्कुल भी नहीं पीऊंगा और जहां तक तुम कह रही हो कि हम मारे जाएंगे तो जब तक मैं गन डेविल को ना मार दूं मैं बिल्कुल भी नहीं मरने वाला। तभी हिमेनो कहती है, तुम ठीक कह रहे हो, पार्टनर का मर जाना एक बहुत बड़ा सिरदर्द होता है। तभी हम अगले सुबह देखते हैं हिमेनो को एक लेडी आकर बहुत जोर से थप्पड़ लगा देती है और वहां से चली जाती है। तभी वहां पर आकी आ जाता है और वो हिमेनो से पूछता है, उस लेडी ने तुम्हें थप्पड़ क्यों मारा? तभी हिमेनो बताती है, इससे पहले जो मेरा पार्टनर था वो उसकी गर्लफ्रेंड थी। इस डेविल हंटर के जॉब में हमेशा ये होता है, जब भी तुम्हारा पार्टनर डेविल हंटिंग के दौरान मारा जाएगा और उसका दूसरा पार्टनर जिंदा रहता है तो मरे हुए पार्टनर की फैमिली या गर्लफ्रेंड आकर अपना सारा गुस्सा उसके पार्टनर पे उतार देती है और जो लड़की मुझे थप्पड़ मारकर गई वो उसकी गर्लफ्रेंड थी। इस बात पे आकी हिमेनो से कहता है, पर यह तो बिल्कुल भी गलत है। तभी आकी उस लेडी के पीछे पीछे जाने लगता है। हिमेनो उसे रोकने की कोशिश करती है पर आकी नहीं रुकता। फिर थोड़े टाइम के बाद आकी वहां से वापस आ जाता है और कहता है, मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, इसलिए मैं उसके पीछे बदला लेने के लिए गया था। मैंने उसके कपड़ों पर च्युइंगम चिपका दिया है और अब वो पूरे शहर में च्युइंगम लिए अपने कपड़ों पर घूमती रहेगी। यह बात सुनकर हिमेनो जोर जोर से हंसने लगती है। कुछ देर के बाद शाम हो जाती है। आकी और हिमेनो दोनों डिनर के लिए बाहर जाते हैं। तभी हिमेनो आकी को बताती है, सुनो आकी, डेविल्स को उन हंटर से डर बिल्कुल भी नहीं लगता जो बहुत ज्यादा बहादुर या ताकतवर होते हैं। डेविल्स को उन हंटर से डर लगता है जिनके दिमाग का स्क्रू ढीला रहता है या तो उनके दिमाग में स्क्रू ही नहीं रहता।
समझ गए तुम? इसलिए मुझे लगता है तुम इस डेविल हंटर के जॉब में बहुत लंबे समय तक टिक जाओगे, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे लिए सिगरेट पियो। तभी आकी कहता है, मैं बिल्कुल भी सिगरेट नहीं पीने वाला। हिमेनो के बहुत ज्यादा फोर्स करने के बाद आकी कहता है, ठीक है, मैं ये पहली और आखिरी बार सिगरेट पीऊंगा। तभी कहानी प्रेजेंट में आती है। आकी पूरे कमरे की छानबीन करने के बाद उस कमरे में आता है जहां पर denji, पावर, हिमेनो रहते हैं। आकी आते हुए ही हिमेनो से पूछता है, क्या ये आखिरी सिगरेट है? तभी हिमेनो कहती है, हाँ आकी, ये आखिरी सिगरेट है, पर कोई बात नहीं, तुम इसे ले सकते हो। तभी हिमेनो अपनी सिगरेट आकी को दे देती है। यह देखकर denji गुस्सा करने लगता है, बिना डेविल को मारे तुम उसका जूठा कैसे ले सकते हो, ये तो चीटिंग है। denji की बातें सुनकर आकी और हिमेनो दोनों उसे इग्नोर कर देते हैं। तभी आकी कहता है, यहाँ पर एक बहुत बड़ी मुसीबत है, जिस डेविल को पावर ने मारा था अब वो बहुत ज्यादा बड़ा हो चुका है। वो पहले के मुकाबले पूरी तरीके से 100 गुना बड़ा हो चुका है, जिसने पूरे बिल्डिंग को घेर रखा है। पूरी टीम कमरे के बाहर जाकर उस डेविल को देखता है। तभी वो डेविल कहता है, मैं तुम सबसे कॉन्ट्रैक्ट का डील करने के लिए आया हूँ। अगर तुम चाहते हो कि तुम सभी जिंदा रहो तो मुझे chainsaw man दे दो, जिंदा या मुर्दा, तब मैं तुम सबको जाने दूंगा, वरना मैं तुम सबको यहीं मार दूंगा। उस डेविल की बात सुनते ही कोबेनी चाकू लेकर denji को मारने के लिए दौड़ती है, लेकिन आकी बीच में आकर denji को बचा लेता है। उसके बाद आकी अपने फॉक्स डेविल को बुलाकर उस डेविल को मारने की कोशिश करता है, लेकिन फॉक्स डेविल वहां बिल्कुल भी नहीं आता, क्योंकि आकी और पूरी टीम दुनिया के टाइम से बिल्कुल कट चुके हैं, इसीलिए फॉक्स डेविल वहां पर नहीं आता। आकी के कोशिश करने के बाद हिमैनो कहती है, आकी अब मुझे ट्राई करने दो। तभी हिमैनो अपना घोस्ट हैंड यूज करती है और उस डेविल को बुरी तरीके से मारने लगती है, जिसके कारण उस डेविल को बहुत ही दर्द होता है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं। वो डेविल अपने आप को पूरी तरीके से ठीक दोबारा कर लेता है। तभी वो डेविल कहता है, कोई फायदा नहीं, तुम मुझे नहीं मार सकते, क्योंकि तुम लोग मेरे पेट के अंदर हो। मेरी कमजोरी मेरा दिल है, जो तुम्हें यहाँ बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। इसीलिए तुम लोग जिंदा बचना चाहते हो तो उस chainsaw man के आदमी को मेरे हवाले कर दो। इस बात पर denji कहता है कि ये डेविल अपनी बातों से मुकर भी तो सकता है, ये मुझे खाने के बाद अपना कॉन्ट्रैक्ट अगर पूरा नहीं करे तो। जिस पर हिमैनो कहती है, कोई भी डेविल अपने कॉन्ट्रैक्ट से पीछे नहीं हट सकता, अगर वो ऐसा करेगा तो वो खुद ही अपने आप मारा जाएगा, समझ गए तुम? तभी हीरोकाजू कहता है, हमें इस denji को मार देना चाहिए, उसके बाद हम यहाँ से निकलकर इस डेविल को मारने का कोई दूसरा उपाय जरूर निकाल लेंगे। हीरोकाजू की बातें सुनकर आकी कहता है, नहीं, हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे, denji को मारने से जरूर इस डेविल का कुछ बड़ा फायदा होगा, इसीलिए हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आकी की बातें सुनकर हिमैनो कहती है, मैं आकी के साथ हूँ। तभी पावर कहती है, नहीं, हमें denji को मार देना चाहिए, अगर मैं यहाँ से बाहर नहीं निकली तो मुझे मेरा नोबेल प्राइज कैसे मिलेगा। पावर की बातें सुनकर आकी कहता है, तुम ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकती, क्योंकि एक फींड डेविल के साथ कांटेक्ट बिल्कुल भी नहीं कर सकता। हम डेविल्स हंटर हैं और हम लोग डेविल को ही मारेंगे, ना कि denji को।
कुछ टाइम के बाद सभी लोग बैठ जाते हैं। तभी हिमेनो आकी से पूछती है, आकी कोई रास्ता मिला क्या? तभी आकी कहता है, हम denji को मार नहीं सकते और ना इस डेविल को, तो अगर कोई भी रास्ता हमें नहीं मिला तो मैं अपनी तलवार यूज करूंगा। जिस पर हिमेनो कहती है, आकी तुम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करोगे, तुम अपने तलवार का इस्तेमाल नहीं करोगे, समझ गए तुम? यह सुनकर denji कहता है, आकी अपनी तलवार यूज करके हमें बचा सकता है, तो तुम उसे ऐसा करने के लिए मना क्यों कर रही हो? तभी हिमेनो कहती है, चाहे कुछ भी हो जाए आकी अपनी तलवार का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेगा और अगर हमें कोई दूसरा उपाय नहीं मिलता है तो हम denji को मार देंगे। कमरे के अंदर हम देखते हैं पावर पूरा खाना अकेले ही खा चुकी होती है, जिसे देखकर हिरोकाजू बहुत चिल्लाने लगता है, तुमने ऐसा कैसे किया? हम सभी को बचा हुआ सारा का सारा खाना तुमने अकेले खा लिया। इस पूरे सिचुएशन में कोबेनी पूरी तरीके से पागल हो चुकी थी। वो चाकू लेकर पावर को मारने दौड़ती है और कहती है, ये सारी गलती पावर की है, हम इसी की वजह से यहाँ फंसे हुए हैं। तभी हिरोकाजू बीच में आकर कोबेनी को कहता है, तुम ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकती, ये गलत होगा, तुम इसे नहीं मार सकती। तभी कोबेनी हिरोकाजू पर इल्जाम लगाती है, मुझे लगता है तुम डेविल से मिले हुए हो, इसलिए तुम मुझे इसे मारने नहीं दे रहे हो। और कोबेनी हिरोकाजू पर हमला करने लगती है, जिससे हिरोकाजू चिल्लाने लगता है। डर और चिल्लाने की आवाज सुनकर डेविल और भी ज्यादा बड़ा होने लगता है और वो आकी, denji, हिमेनो की तरफ तेजी से बढ़ने लगता है और कहता है, मैं इटर्निटी डेविल हूँ और मैं ही चेनसो को मारूंगा, चाहे जो हो जाए, तुम लोग मुझसे बच नहीं सकते। और हम देखते हैं कि पूरी की पूरी बिल्डिंग टिल्ट हो जाती है। दूसरे साइड से कोबेनी और हिरोकाजू denji को मार देने को कहते हैं। सिचुएशन बहुत बुरी हो जाने के कारण आकी अपनी तलवार इस्तेमाल करने का फैसला करता है। तभी हिमेनो अपने घोस्ट हैंड से आकी को जकड़ लेती है और कहती है, कुछ भी हो जाए आकी, तुम अपने तलवार का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करोगे। अगर तुमने अपने तलवार का इस्तेमाल किया तो तुम्हारी जिंदगी से बहुत सारे साल खत्म हो जाएंगे, इसलिए मैं तुम्हें मना कर रही थी। तभी हम देखते हैं हिरोकाजू denji को जमीन पर गिराकर जकड़ लेता है और पीछे से कोबेनी चाकू लेकर denji को मारने के लिए दौड़ती है। तभी बीच में आकी आ जाता है और वो चाकू आकी को लग जाता है और बहुत खून बहने लगता है। तभी आकी कहता है, देखो मैं जानता हूँ denji बहुत ही घटिया आदमी है, लेकिन हम इसे नहीं मार सकते क्योंकि मुझे पता है ये भी गन डेविल को मारना चाहता है और मैं भी गन डेविल को मारना चाहता हूँ और मैं गन डेविल को अकेले बिल्कुल भी नहीं मार सकता, इसलिए denji का जिंदा रहना जरूरी है, समझ गए तुम लोग। तभी denji कहता है, हे पावर, क्या तुम आकी के खून को रोक सकती हो, क्योंकि तुम तो एक ब्लड फींड हो। जिस पर पावर कहती है, अपने ब्लड को कंट्रोल करना आसान है, लेकिन दूसरे के ब्लड को मैं कंट्रोल नहीं कर सकती। लेकिन आकी मर गया तो हमारे घर पर खाना कौन बनाएगा। हिमेनो ये सब देखकर पूरी तरीके से घबरा जाती है और वो सोचने लगती है, मेरे बहुत सारे पार्टनर मर चुके हैं, अब आकी भी मर जाएगा, ये मैंने क्या किया। कोबेनी पूरे सिचुएशन को देखकर डरने लगती है और कहती है, ये सब मेरी गलती नहीं है, ये सब denji की वजह से हुआ है। अगर denji को वो डेविल खा ले तो हम इस बिल्डिंग से बाहर निकल सकते हैं। ऐसे सिचुएशन को देखकर denji कहता है, तो ठीक है, मैं समझ गया मुझे क्या करना है, पर मैं बिना लड़े तो बिल्कुल भी नहीं मरूंगा।
और हाँ, याद रखना, अगर मैंने इस डेविल को मारा तो वादे के मुताबिक मुझे वो किस चाहिए। denji समझ गया था कि इस इटर्निटी डेविल को कटने पर दर्द होता है और ये चेनसो से डरता है, तो कोशिश करे तो वो उसे मार सकता है। तभी denji कहता है, मुझे नहीं पता था आकी तुम मेरे लिए ऐसा करोगे और मैं किसी का एहसान बिल्कुल भी नहीं चाहता। जब मैं इसे मार दूंगा तो हम दोनों बराबर हो जाएंगे, समझ गए तुम। और अपनी बात बोलने के बाद denji अपना चेनसो स्टार्ट करता है और उस इटर्निटी डेविल के मुंह के अंदर कूद जाता है और ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो गाइस, क्या लगता है आपको, क्या denji उस इटर्निटी डेविल को मार पाएगा जिसे मारने के बाद वो दोबारा से मल्टीप्लाई हो जाता है? ये पार्ट धीरे धीरे इंटरेस्टिंग होते जा रही है, तो अगला पार्ट देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मैं मिलता हूँ तुमसे अगले वीडियो में।